नमस्कार दोस्तों, Agro Gold Study के यूट्यूब चैनल में आप का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था, तो दूसरी क्लास भी जो है लेकर आ चुका हूँ English की। 1st semester के जितने भी स्टूडेंट हैं तो उनका जो है English का आज पेपर है। तो दोस्तों दूसरी क्लास आ चुकी है, इसके पहले जो मैंने क्लास कराई थी एक, और ये दूसरी क्लास है। तो इसमें दोस्तों आज के जो क्या क्वेश्चन होने वाले हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, बहुत ही आप लोगों के एग्जाम में आएंगे। तो फटाफट जो है क्लास स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर है, modern public school looked and on games as a. तो यहाँ पर दोस्तों प्रश्न जो है पूछ रहा है कि जो मॉडर्न पब्लिक स्कूल है उसका मानना था कि जो खेल हैं वो सिर्फ समय को बर्बाद करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो आंसर दोस्तों दिया गया है वेस्ट ऑफ टाइम। तो modern public school looked on games as a waste of time. आपका जो ऑप्शन में दोस्तों आपको टिक करना है तो वेस्ट ऑफ टाइम पर आप जो है टिक करेंगे, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, communication is a non stop. Communication is a non stop. तो इसमें आप जो है प्रोसेस पर टिक करेंगे। अगर ऑप्शन में प्रोसेस दिया गया है तो प्रोसेस पर आप टिक करेंगे, यानी कि कम्युनिकेशन जो है न रुकने वाला एक न रुकने वाली प्रक्रिया है। अगला क्वेश्चन है, according to Shaw presentable English means. तो यहाँ पर दोस्तों जो है पूछ रहा है कि अकॉर्डिंग टू सॉ मतलब सॉ के अनुसार जो है प्रेजेंट टाइम में English का जो है क्या मतलब है। तो यहाँ पर आपका जो आंसर दोस्तों दिया गया है गुड English, यानी कि गुड English पर आपको जो है टिक करना है ऑप्शन में, तो आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जीबी शॉ वाज। जीबी शॉ वाज मतलब जीबी शॉ जो थे तो वो एक पब्लिक स्पीकर थे और नोवेलिस्ट थे और ड्रामाइस्ट थे, यानी कि दोस्तों वो एक नाटककार थे और उपन्यासकार भी थे और पब्लिक स्पीकर यानी कि एक अच्छे वक्ता भी थे। तो जीबी शॉ जो थे, अगर ऑप्शन में आपको जो है तीनों ऑप्शन मिलते हैं तो आप जो है सभी पर उपयुक्त सभी जो है पर टिक करना है, यानी कि आपके सभी ऑप्शन राइट होंगे। तो अगर इसमें से कोई एक ऑप्शन आता है तो आपको जो है एक ऑप्शन पर टिक कर देना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, who said there is no such thing identically correct English. तो ये इस, इसमें दोस्तों आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा जीबी शॉ। तो दोस्तों ये यहाँ पर मतलब कह रहा है कि who said मतलब ये किसने कहा था, तो ये जो है जीबी शॉ ने कहा था। अगला क्वेश्चन है, what is good English according to GB Shaw. तो इसमें दोस्तों आप जो है टिक करेंगे प्रेजेंटेबल English. इस पर आपके ऑप्शन में अगर जो दिया है प्रेजेंटेबल English तो इस पर जो है आप टिक करेंगे, आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what is the broken English. तो इसमें आपको जो है ऑप्शन में टिक करना है English विदाउट एनी ग्रामर, आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, arms and the man is a satire on. तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है ऑप्शन में टिक करना है वार एंड हीरोसिम, आपको जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं दोस्तों, Shaw play is known as. तो यहाँ पर आपको जो है ऑप्शन में टिक करना है प्ले ऑफ आइडियाज़, आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है शॉ वाज बॉर्न, यानी कि शॉ का जो है जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जो ज, आ, मतलब जन्म शॉ वाज बॉर्न ऑन मतलब कब जो है इनका जन्म हुआ था, तो यहाँ पर सन पूछ रहा है, तो आपको जो है 1856 पर टिक करना है। ऑप्शन में अगर दिया गया है 1856 तो आप जो है उस पर टिक करेंगे, आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला आ, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Shaw wrote arms and man in. तो ये दोस्तों एक जो है निबंध है, तो ये कब लिखा गया था शॉ द्वारा, तो ये हो जाएगा इसमें आपका दोस्तों जो सन है 1893। अगला क्वेश्चन है who speak bad English badly, तो इसमें आपका जो है पीपल इन लंदन। अगला क्वेश्चन, अब दोस्तों आगे जो है हमने कुछ समानार्थी शब्द लिए हुए हैं जिनको जो है आ, मैंने यहाँ पर कुछ चुने हुए जो कि आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि previous_year_paper में जो है काफ़ी ज़्यादा ये वर्ड क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। इसी में से लगभग 7 या 8 क्वेश्चन जो है सबसे ज़्यादा आए हैं। तो इस टॉपिक को जो है आप लोग अच्छे से कवर कर लीजिए क्योंकि ये आप लोगों के लिए जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर दोस्तों जो है ईगर का हो जाएगा क्यूरियस, और ग्रूसम का जो है हो जाएगा फेथफुल, और दोस्तों यहाँ पर सिक्योर का जो है वो हो जाएगा सेफ। आगे दोस्तों दिया गया है बारवेंटन का जो है अनसिविलाइज्ड हो जाएगा, हरी का जो है अनेकार्थी शब्द तो हो जाएगा रस रन, एंड दोस्तों कीप का जो है यहाँ पर होल्ड हो जाएगा, रिटर्न हो जाएगा, और लिटिल का जो है स्मॉल टीनी हो जाएगा, एक्सप्लेन का जो है लेबोरेटरी, और दोस्तों डिफाइन हो जाएगा, एंग्री का जो है मेड फ्यूरियस हो जाएगा, और ग्रेट का जो है नॉट वर्थी, और दोस्तों यहाँ पर जो है वर्थी हो जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो है शब्द हमने यहाँ पर लिए हुए थे जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो है आगे हम देखते हैं। और यहाँ पर दोस्तों मैंने जो है कुछ एंटोम शब्द भी लिए हुए थे, तो वो भी आप लोग जो है अच्छे से देख लीजिए। तो यहाँ पर जो है एरिव का जो है ये पिछली बार पूछा गया था, इसका हो जाएगा डिपार्ट, और अटैक का जो है दोस्तों वो हो जाएगा डिफेंड, और डिमांड का जो है वो हो जाएगा सप्ली, एक्सप्लेन का जो है वो हो जाएगा दोस्तों कॉन्टैक्ट, और अगला दिया हुआ है दोस्तों इंक्लूड का जो है एक्सक्लूड हो जाएगा, मैक्सिमम का मिनिमम हो जाएगा, और पैसिव का जो है एक्टिव हो जाएगा। और आगे दिया गया है प्राइवेट का जो है पब्लिक हो जाएगा, सिंपल का जो है यहाँ पर कंफर्टेबल हो जाएगा, प्रॉफिट का लॉस हो जाएगा, और विल्टन का जो है यहाँ पर विलन है दोस्तों, यहाँ पर विलन का जो है हीरो हो जाएगा, वेल्थ का जो है वो हो जाएगा दोस्तों पावर्टी। तो इम्पोर्टेंट जो थे हमने यहाँ पर करा दिए हैं। बाकी दोस्तों जो है मैं ग्रुप पर पीडीएफ डाल रहा हूँ, वहाँ पर जो है आप लोग जा कर के देख सकते हैं। कुछ इससे ज़्यादा भी वहाँ पर जो है आपको मिल जाएंगे जो इम्पोर्टेंट हैं। आप लोग जब तक एग्ज़ाम स्टार्ट होता है उससे पहले आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि क्लास अच्छी लगी होगी, और क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक शेयर जरूर करें। और इसके साथ में दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट जो है और भी क्वेश्चन आंसर मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर रहा हूँ, तो वहाँ से जाकर आप जो लोग जो है देख सकते हैं।